असलाम अलेकूं मिवर्स अभी मैं इसमें यह मूली बता रही हूँ यह यह पिंक मूली है अब इसका सालन में बनाने जा रहे हूँ और इसको अच्छे से साफ कर ली हूँ अब इसका सालन बना के बताती हूँ यह मूली है बाजार में किदर भी मिल जाएगी इसको अंदर से कट करेंगे तो इस रहेंगी इसका मैं साफ करके बतार। हूँ हूँ यह अइसा यह दालते हैं है वह यह अधर ऐसा रहता है रहे अ बनाफार से रहा यह अधर आप Cathy मूली आपी के में बसाती अब इसको मूंग फली को में बुन लेती हूं थोड़ा सा रोस्ट कर लेती हूं इसको तोड़ा बेशन पोड़ बुन लेती हूं इसको थोड़ा रोस्ट कर लेंगे मैं इसमें दाल लेती हूं बेशन पोड़ा अबी रोस्ट किया ना हुआ और धन्या पोडर, लार्विर्च पोडर, रट्चिली पोडर है, और धन्दी पोडर, पेपर पोडर, यह चाट मसाला है, यह गरम मसाला पोडर, यह जीरा पोडर वसालन में जाएगा फली और दाल लीओं, इसमें थोड़े ही यह दाल लेते हैं, इसके छिल्टे अच्छे से निकाल दिये, थोड़ा हर्या धन्या, दो ग्रीन चिल्दी, आठ से दस करी पत्ते, चार करलिक पीस, यह कोकोनट पीस जाएंगे, एक मेडियम ससका आनियन दालोंगी, इसमें चार से पांचित तमाटो जाते हैं, वोड़ा पानी दालोंगी, अब इसको ग्रेंड कर लेती हूं, चार से पांच तमाटो दाल रहे हूं, तमाटो का भी पेस्ट बना लेती हूं, इसको ग्रेंड कर लेती हूं, दो बड़े चमल आयर दालोंगी, हांव टीस्पून जिरा दाल रह इसको पकाने का तरीखा अलग-अलग है अब इस मघरी पता दाल रहे हो अब इस मघच्टर के दालती हो कभी तरी पता और उसे आपके मिश्पर दालती हो अदरक लशन का पेश दाल रहे हो तू टेबल स्पून है यह यह वूदी के सालन में आलू भी दाल सकते ही और बैगन हेल दाल सकते ही हां आपकी चोईश से घरे टाल रहे हों इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हो थोड़ा पानी ज़ाती ही इसको अच्छे से रोश्ट किया है है तो इस मघच्चा अब अलू इसमें मूली दालती हूं देखिए मसाला काल साथ इसको में आरेनेट हो गया है देखिए इसको अच्छे से मसाला पकड़ लेता है जो भी सुका मसाला इसमें बचया है वो इसमें दाल देती है और इसमें नमक जाता है एक टेविल स्पून राफ टीज़पून लेमन जूस यह गरम मसाला चाट्टा मसाला है कश्मीरी रचिली पोडर लेक टेविल स्पूल थोड़ा सधन्य पोडर इसे अच्छे से मिक्स करती हूं हूं तमाट्य प्यूरि दालती हूं भी थोड़ा जार वाश करके दालती हूं पानी झाली, थोड़ा अच्य मिक्सकोई, यहका पानी अँरा दाला है मैंने पक्या और धीक खोले-ाव्याइद काफ मों ठीज्ट करेंगे तो विस्क sausage पख गया है इसको लेट लगा देदे एक बेजल आने तक करेंगे अच्य से साला पकएद गया है इसका हुली और शालंग करती स्लाम एकूं इवर्स ये मुली का शालंग पख गया है देखिए अच्छे से पख गया है बहुत अच्छा है अच्छा है डिखिए यह आलू है हम वह देखिए इबरस अभी इकल गया है अच्छे से कल गया है विखा के बताती हूं बहुत अच्छा टेश्ट आया है भूती लजीज बन्या है ये सब को शेयर करो मेरे रसीपी को ये इसका हसालन में बहुत अच्छी खुश गुआ रही है मेरे रसीपी पसंद आये तो आपको मेरे वीडियो को शेयर करो और मेरे चानल को सब्सक्राइब करो सब को शेयर करो मेरे रसीपी को ये आपके फ्रेंट्स में आपके कजीन्स में मेरे वीडियो शेयर करो मुझे कमेंट में बताना ये मूली का सालन आपको कैसा लगा द्वा में याद रखना वीवायर्स अल्लाह आपीस कर दो